नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे Divya Gharelu upchar यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप जो यह वनस्पति देख रहे हैं यह है थूहड़, यानी इसे सिहुड़ भी कहा जाता है। मैं आज इसी से होने वाले फायदों के बारे में आप सभी को बताऊंगा। बस आप वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं डेली ऐसी ऐसी नई नई जानकारियां लेकर आते रहता हूं। दोस्तों, यह थूहड़ यानी सिहुड़ देखने में आपको भले ही मामूली सा लगता होगा, लेकिन यह बड़े से बड़े रोग को दूर कर देता है, जैसे कि पेट दर्द, डायबिटीज यानी शुगर, कुष्ठ रोग, बाबासीर, ज्वर बुखार, पीलिया रोग, अल्सर, पथरी को एकदम जड़ से खत्म कर देता है। साथ ही खांसी को भी उखाड़ फेंकता है। वैसे तो यह थूहड़ ज़्यादातर बाग बगीचे के चारों तरफ बांध बनाने में ज़्यादातर लोग लगाते हैं तथा बाढ़ वाले क्षेत्रों में यह ज़्यादातर देखने को मिलता है। भले ही यह कांटेदार पौधा है, लेकिन अगर इसकी सही तरीके से इस्तेमाल किया जाए तो आपके लिए बहुत ही उपयोगी साबित हो सकता है। तो चलिए अब जानते हैं इसके फ़ायदों के बारे में। दोस्तों, अगर आपको पुरानी से पुरानी खांसी है और आपकी खांसी लाख दवा कराने के बावजूद भी ठीक नहीं होती है तो आप इस थूहड़ के पत्तियों को लेकर आग पर गर्म करके इसके रस को निकाल लें और इसमें थोड़ा सा नमक मिलाकर पीने से खांसी कुछ ही दिनों में बिल्कुल रूप से ठीक हो जाती है। अगर आपको बाबासीर की समस्या है यानी बाबासीर से आप परेशान हैं तो आप इस थूहड़ के पत्तियों के साथ चमेली के पत्तियों का रस बाबासीर के मसों पर लगाते हैं तो बाबासीर में काफ़ी लाभ मिलता है। इसके साथ ही अगर आपके पेट में दर्द है, ज्वर बुखार आ जाता है या आप डायबिटीज के मरीज हैं तो आप इसके पत्तियों का स्वरस मात्र 10 मिली रोजाना सेवन करें, आपको काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। अगर आपको कुष्ठ रोग है यानी कुष्ठ रोग की समस्या है तो इस थूहड़ के पत्तियों के साथ कनेर के पत्तियों का रस निकालकर कुष्ठ वाले स्थान पर लगाने से कुष्ठ रोग कुछ ही दिनों में बिल्कुल जड़ से खत्म हो जाता है। दोस्तों, इस थूहड़ के और बहुत सारे उपयोग हैं यानी फायदे हैं। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जानकारी को लेकर। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।